तो रेसले मेनिया बहुत जादा करीब है यार और काफी असरी चीज़े जो कि अब हो रही है बट कुछ ऐसी चीज़े जो कि रेसले मेनिया 34 पर हम देखना ही चाहते हैं और वो होनी भी चाहिए डबड़वी कर भी सकती है तो आज अब उसे के बरे में मत करने वाले हैं तो आप देखना है रेसल गुरू और मैं वर्मन चलिए वीडियो में चलते हैं तो पहले हम बात करें सब्सक्राइल जो कि वह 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 पर उन्हें हरवा देना चाहिए और उनकी जो कि है स्ट्रीक वह पर खतम कर देनी चाहिए Because WWE के पर ऊक्षियोगा यह बहुत बड़ा सोकिंग मुवमेंट होगी उसके बाद जो कि Jeff Hardy है God J timeline 34 पे वापिस होने को मिल जाएं सिरफ Jeff Hardy नहीं डीन है भर वह बहुँ एकर यह चीजें हो जाती हैं दोनों ताए दोनों फाइटिंग के लिए ना आए दोनों वैसे ही पेरेंस करते तो भी रसले मेनिया 34 के लिए बहुत बड़ी है मोमेंट होगी जैसे कि जो कि एक मैश जो कि डबड़ी बुक कर सकती है जैसे कि ब्रॉक लेसनर वर्सेज रॉमा रेस तो उल्रेडी जैसे की कनफर्म्ड है अब डबड़ी इसके अंदर एक और सुपरस्टा डाल सकती है मैं मानता हूं कि रॉमा रेस और ब्रॉक लेसनर जो कि बहुत बड़ी हा मेल इवेंट होने बाला है और यह अकेला ही सिंगल ह कंदली पूरे इवेंट को हंडल कर सकता है विजब आवागोर जो कि है डबड़ी काफे ज़्यादा पैसा कमा लेती है प्रॉफेट कमा लेती है बट मैं नहीं करता के डबड़ी क्या करती है मैं क्या सोचते हैं तो इसके लिए कर मैंस्टों तो अगर इसमें एक र्सलर ओर कर दिये जाए यानि कि जौन सिना अगर डब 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 ली जौन सिना को इसमें डाल देती है तो मेरे हिसाब से ऐसा कोई में इवेंट हो नहीं सकता हिस्ट्री में और ना ही कभी आगे फ्यूचर में हो सकता है रॉक्लेस्टर वर्स जौन सिना वर्स डॉमन रेंस जब की एक उनके साथ करेंगे हाला कि रॉमन इसा भी निव कमर नहीं है बटा कर अब उनके एक्स्पिरियंस के साथ से करें तो हां बिल्कुल तो जिसमें की लास्ट में जो कि मैं आपको चोथा सर्पास के बारे में बात करूं तो वो यह हो सकता है कि दोनों को हराकर यानि कि डबल प सब्सक्राइब वीडियो को लाइक अबने दोस्तों के दरूशेकर तो आप देख रहे हैं तैसल गुरूर मैं हूं हर्मन